नमस्कार दोस्तों, OwnPassive एक IT कंपनी है और आप लोग एक IT कंपनी OwnPassive के फाउंडर है ऐसा आप लोग सोचते हैं लेकिन दोस्तों आपको बतादू हकीकत में ऐसा कुछ है नहीं आज मैं इस वीडियो में यही सब आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप लोग को गुमरा किया गया और कैसे कानूल से बचने के लिए तरह तरह की चीजें आप सब के सामने लेकर आए गई तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं GoFounder की GoFounder से हम लोग सुरुवात करते हैं क्योंकि जो सुरुवात में इनकी वेबसाइड आई हम लोग से पैसे लेने के लिए उसका नाम था GoFounder दोस्तों जो पहले फाउंडर बने उन लोगों ने GoFounder की वेबसाइड के जरिये और जितने भी ये इसके पर्मोटर हैं जितने भी ये लोग हैं मैं आप लोग को पहले भी परूप के साथ दिखा चुका हूँ इन लोगों तक पैसे पहुंचाए लेकिन मैं एक और वीडियो बना चुका हूँ जिसमें ये बात मैं हाईलाइट कर चुका हूँ गोफाउंडर और ओफाउंडर के बारे में लेकिन इसमें और भी कुछ पलस मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ जो सब कुछ गोलमाल आप लोग को नजर आएगा दोस्तों अब दूसरी बात करते हैं जो अभी नए फाउंडर बन रहे हैं वो किसके जरीए पैसे दे रहे हैं वो ओफाउंडर्स.net के जरीए ओनपैसिव के सीओ आयस उभारा और इसके जितने भी लोग हैं डिलन और ये बाकी के लोग इन लोगों तक पैसे पहुँचा र दूसरी बात दोस्तों जो ओन पैसिव कंपनी ओन पैसिव टेकनोलोजी के नाम से इंडिया में में रजिस्टर है उसकी अगर डिरेक्टरिशीप में जाएं यानि कि उसके मालिक कौन है तो एक किरण कुमार नाम आता है और दूसरा नाम आता है अस्माहन मुभारे यानि कि आप लोगों ने ना तो ओन पैसिव कंपनी को पैसे दिये ये तो कलियर हो गया आप लोग के सामने कि आप लोगों ने पहले पैसे दिये गो फाउंडर को जिस गो फाउंडर को आपने पैसे दिये ना तो वो MCMA रेजिस्टर दी और वो गो फाउंडर तो भी इस द और ऑन पैसिव कमपनी का मालिक कौन है एक तो किरन कुमार जिसको कोई भी नहीं जानता और दूसरा अश्माहन मुपारे जिसको अश्मारा की पत्नी बताई जा रही है तो दोस्तो जो लोग यह परमोट कर रहे हैं ऑन पैसिव कमपनी को और एस मुभारा को on passive का CEO बता रहे हैं तो कहां से on passive का CEO as मुभारा साबित होता है ये आप लोग बताईए पहली बात तो ये कि इंडिया में MCA में जो register है वो on passive company है आपने पैसे किसको दिए go founder को पहले दिए अभी जो लोग दे रहे हैं वो founder को दे रहे हैं और MCA में register है on passive company on passive company का मालिक कोन है असमाहन मुभारे और एक किरन कुमार तो दोस्तों ये लोग कोन हैं जो लोग on passive को promote कर रहे हैं और जो खुद बता रहे हैं कि मैं on passive company का CEO हूँ मेरा नाम है एस मुभारा ये कहां है और कहां से साबित होता है और कुछ एक दो document मेरे पास आया वहाँ पे दूसरी country में एक country में इन्होंने document बनाए हैं वहाँ पे on passive के नाम से document बनाए हैं लेकिन on passive का कुछ और नाम है वहाँ पे यहाँ पे है on passive technologies इंडिया में MCA में register है लेकिन जो दूसरी country का document है उसमें on passive के कुछ और लगा हूँ है और वहाँ पे इसका जो CEO है उसका नाम है मुफारा S जी हाँ दोस्तो उसका नाम है श्कुष मुफारा नहीं है यहां पे सब कुछ गोलमाल आप को नजर आ गया होगा दोस्तों यह सारा खेल जो है सुरू से ही 2018 से यही सारा खेल चल रहा है कि कानून से भी कैसे बचा जाए और लोगों से भी कैसे लूटा जाए दोस्तो ओन पैसिव कंपनी ने कभी प्रोड़क्ट पर काम नहीं किया और कोई भी प्रोड़क्ट आपके सामने नहीं है जो सर्विस दे रहा हो यह जो कुछ साइट के लिंक वहाँ पे दिये गए हैं एक कलिक करते हैं दूसरा पेज ओपन हो जाता है इनको प्रोड़क्ट बोलना बेहिमानी है 2018 से ही ओन पेफिव कंपरी ने एक प्रोड़क्ट लोँच किया जिसका नाम है O-Scam दोस्तो इस कंपणी का सिर्फ एक ही प्रोड़क्ट है और वो 2018 में ही लोँच हो गया था जिसका नाम है O-Scam और लोगों से पैसे कैसे लिये जाएं और इस ओस कैम प्रोड़क्ट को जादा से जादा बड़ा कैसे बनाया जाए इसको अपडेट कैसे किया जाए इसके लिए ही शुरुआत से काम चल रहा है क्योंकि ऐसे प्रोड़क्ट बनाना जो ये आप लोगों को वादा कर रहे हैं ऐसे वादे करके लोगों से लूटना इन लोग का पुराना धंदा है जो मैं पहले भी आप लोगों को दिखा चुका हूँ और उनको पता है कि ऐसे प्रोडक्ट नहीं बन सकते हैं और नोन वर्किंग का नाम लेकर और करोड़ के सपने दिखा कर हम लोगों से पैसे ठग सकते हैं ऐसा ये लोग बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं तो दोस्तों इन लोगों ने ओ स्कैंप प्रोडुक्ट लॉंच कर दिया था 2018 में फिर इन्हों ने खेल शूरू किया लोग के जल्दी जल्दी पैसे डलवाने के लिए कि next week हम ये कर रहे हैं next month हम ये कर रहे हैं जल् हम लोग soft launch करने जा रहे हैं अब soft launch का नाम बदल दिया है अब हम लोग semi launch करने जा रहे हैं अब go founder को अटाके ओ फाउंडर लेके आएंगे जिसमें 5-6 करांती कारी प्रोडुक्ट आएंगे हैदराबाद में हमारा office है वहां के employees ने बहुत बड़े कारनामे कर दिया उनको car gift दी जा रहे हैं उनको laptop security gift दी जा रही है यह सारा खेल चलता रहा है ताकि और स्कैम फलता रहे फूलता रहे नए लोग आते रहे इंवेस्टर को हम लुबा सके और वो लोग यहां पर पैसे देश के दो तो यह सारा का सारा गोलमाल आप इस वीडियो में आसारी से समझ सकते हैं कि यह जितनी भी स्कीम है सारी की सारी और जितनी भी चीज़े लेकर आते हैं कि इस परोड़क्ट को हम लोज करें हैं यह परोड़क्ट यहां पर आ रहा है दोस्तों दरसल इन परोड़क्ट पे ऐसी कुछ चीजों पर कोई काम चल ही रहा है काम चल रहा है सिरफ एक पर प्रोडक्ट पर जिसका नाम है और स्कैम और उसके लिए ही ये सारी की सारी चीजे की जा रही है 40-50 जूम के पैकेज लिए गए है परमोट करने के लिए हैदराबाद में एक बिल्डिंग किराए पर ली गई है जिसको ओफिस का नाम दिया गया है वहाँ पे लैप्टोप स्क यो ऐस मुभार को बताया जा रहा है और ओन पैसिव कंपनी जो इंडिया में रजिस्ट्रेड है वह है असमाहन मुभारे और किरन कुमार के नाम से इनके मालिक ये हैं और जिस गोफाउंडर को आपने पैसे दिये हैं वो MCA में रजिस्ट्र नहीं है इंडिया में वह अभी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थाक्यू एंड बाई बाई